Gulli Bulli और शॉन समंदर में एक बड़ी बोट में बैठकर शॉन के नाना के घर जा रहे थे। शॉन के नाना बहुत दूर दूसरे देश में रहते थे। सफर बहुत लंबा था। gulli bulli और शॉन को समंदर में सफर करने का बहुत मजा आ रहा था। शॉन ने कहा, मैंने रॉड को और baba को भी अपने साथ आने को कहा था, पर वो लोग नहीं आए। bulli ने कहा, वो लोग भी आते तो बहुत मजा आता। gulli ने कहा, ये समंदर कितना खूबसूरत है और वो समंदर में पहाड़ी भी कितनी खूबसूरत दिख रही है। वो सब बातें कर रहे थे, तभी bulli एकदम से चौंक गया। उसके मुंह से निकल गया, बाप रे बाप। gulli और शॉन bulli के सामने देखकर बोले, क्या हुआ? bulli ने हाथ से इशारा किया। दोनों ने उस तरफ देखा। वहां बहुत ही बड़ी वहल मछली थी। उसे देखते ही उनके मुंह खुले के खुले रह गए। वहल मछली तैरते हुए दूर चली गई। समंदर में एक बड़े बर्फ के पहाड़ के पास एक मोटर बोट खड़ी हुई थी। वो बोट ज़ॉम्बीसों की थी। वो ज़ॉम्बीज समुद्री लुटेरे थे। उनके इलाके से कोई भी जहाज जाता तो उसे वो लोग लूट लेते थे। एक ज़ॉम्बीज पहाड़ी के ऊपर खड़ा था। वो दूरबीन से समंदर में देख रहा था। उसने जोर से कहा, देखो वहां से एक बड़ी बोट जा रही है, चलो मोटर बोट स्टार्ट करो, मैं नीचे आ रहा हूँ। इतना कहकर ज़ॉम्बीज ऊपर से जंप मारकर नीचे आ गया और दौड़ता हुआ बोट में आकर बैठ गया। बोट में उसे मिलाकर छह ज़ॉम्बीज थे। बोट का ड्राइवर ज़ॉम्बीज बोट चालू करके बोट को उसी दिशा में ले जाने लगा। ज़ॉम्बीज बहुत स्पीड से बोट चलाकर उस बड़ी बोट की ओर जा रहे थे।
उसने बड़ी बोट के पीछे जाकर टर्न मारकर बड़ी बोट के पास अपनी बोट ले गया। सब ज़ॉम्बीज खड़े हो गए और बोट की ओर मुड़े। gulli bulli और शॉन बहुत मस्ती में थे। शॉन ने कहा, बहुत मजा आ रहा है, चलो सब डांस करते हैं। gulli और bulli खुश हो गए। तीनों डांस करने लगे, पर वो लोग नहीं जानते थे कि ज़ॉम्बीज उन लोगों की बोट पर आ चुके थे। वो तीनों डांस कर रहे थे, तभी ज़ॉम्बीसों ने चारों ओर से उन लोगों को घेर लिया। ज़ॉम्बीसों को सामने देखकर तीनों डर गए। gulli समझ चुका था कि अब फाइट करने के सिवाय कोई और रास्ता नहीं है। उसने जोर से कहा, bulli, शॉन, डरना मत, हमें फाइट करनी होगी। तीनों ने ज़ॉम्बीज से फाइट शुरू कर दी। एक ज़ॉम्बीज ऊपर खड़ा हुआ सब कुछ देख रहा था। शॉन फाइट करते हुए गिर गया। ज़ॉम्बीज उस पर टूट पड़ा। उसने शॉन को काट लिया। gulli ने देखा और कहा, नहीं। bulli भी फाइट करते हुए ज़ॉम्बीज से हार गया। उसको भी ज़ॉम्बीज ने काट लिया। ये देखकर bulli समझ गया कि आज वो भी नहीं बच पाएगा। पर तभी उसे क्या सूझा कि वो दौड़ता हुआ बोट पर से समुंदर में कूद गया। ज़ॉम्बीज देखते रह गए। थोड़ी देर बाद पानी में से gulli ने अपना सर बाहर निकाला। gulli तैरता हुआ बोट को पकड़ लेता है और बोट की खिड़की से अंदर चला गया। gulli अपना मोबाइल निकालता है। मोबाइल पानी में भीग गया था। वो टेंशन में आ गया। मोटर बोट वापस दूसरे ज़ॉम्बीसों को लेकर बड़ी बोट के पास आ जाती है। सब ज़ॉम्बीज ऊपर चढ़ जाते हैं। ऊपर डेक पर पांच ज़ॉम्बीज खड़े हुए थे। bulli और शॉन भी ज़ॉम्बीज बन चुके थे। तभी एक ज़ॉम्बीज ने मोबाइल से कॉल किया, बॉस, एक बड़ी बोट हमारे कब्जे में है, आप मुझे बताओ कि अब क्या करना है। और हाँ, हमारे दो साथी और बढ़ गए हैं, हमने दो लड़कों को काटकर ज़ॉम्बीज बना दिया है। बॉस बहुत ही खतरनाक दिख रहा था। उसका अड्डा बर्फ के पर्वत पर था। उसने खुश होकर कहा, क्या बात करते हो, शाबाश, तुम उस बोट को यहाँ लेकर आ जाओ और तुम्हारे दो नए साथी को मुझसे मिलाओ। ज़ॉम्बीसों ने बोट को टर्न मारकर पर्वत की ओर ले जाने लगे।
gulli बहुत टेंशन में था। वो सोच रहा था कि अब baba को कांटेक्ट कैसे करूं। उसने मोबाइल को देखा और खुश हो गया। भीगा हुआ मोबाइल सूख चुका था। उसने तुरंत baba को कॉल किया। baba एक्सरसाइज कर रहे थे। रिंग की आवाज़ सुनकर baba मोबाइल के पास गए। baba ने कहा, क्या है gulli, समंदर में मज़ा आ रहा है ना? gulli ने कहा, क्या baba आप मजाक कर रहे हो? यहाँ समंदर में हमारे साथ क्या हुआ वो तो मैं ही जानता हूँ। baba ने कहा, क्या हुआ gulli, तुम बहुत परेशान लग रहे हो। gulli ने पहले से सारी बातें बताई और आखिर में कहा, baba ये ज़ॉम्बीज़ों ने बोट पर कब्जा कर लिया है और बोट को घुमाकर कहाँ ले जा रहे हैं वो मुझे मालूम नहीं है, और bulli और शॉन का क्या हुआ वो भी पता नहीं। आप जल्द से जल्द आकर हमें बचाओ, मैं आपको लोकेशन भेज रहा हूँ। gulli ने baba को लोकेशन भेज दिया। baba तुरंत हेलीकॉप्टर की ओर भागे। बोट पहाड़ के पास पहुंच गई थी। सारे ज़ॉम्बीज़, bulli और शॉन सब बोट पे से जंप मारकर नीचे आ गए। gulli खिड़की में से सब देख रहा था। सब लोग चलते हुए उनके अड्डे की ओर जाने लगे। gulli ने सोचा कि baba के आने तक मैं यहीं पर छुप के रहता हूँ।